चैजिनेंद्र, मैं निधी वाधर, समिस्टर 7, पेपर 3, समयसार अनुशिलन पर पंद्रवी गाथा की सम्मरी करने जा रही हूं। शुद्रने का विशेबुच्य भगवान आत्मा द्रव्यशुत के द्वारा कहा गया है और भावशुत के द्वारा जाना गया है उसे ही यहां अपदिस सुत्यमज्य कहा गया है। इस प्रतार जो पुरुष द्रव्यशुत से वाच्य एवं भावशुत से गेव, अबद्दिस प्रष्ट, अनन्या, नियत, अविशेश एवं असैयुत आत्मा को जानता है, अनुभव करता है, वह समस्त जिन्शासन को जानता है। तात्पर्य यह है कि जैनागम के माध्यम से या उसके उपदेश दाता जिन्वर देव, जिन गुरुव, ज्यानी धर्मात्म जनों के माध्यम से नेचि भगवान आत्मा को जानकर उसका अनुभव करता है, आत्मानों भूती से संपन्न होता है, वही समस्त जिन्शासन का मर मगन हो जाता है टीका में आचारे अमर्चंद्रदेव कहते हैं पांच भाव स्वरुप आत्मा की अनुभूती ही वह निश्य से समस्त जिन्शासन की अनुभूती है क्योंकि शुत ग्यान स्वयम आत्मा ही है इसलिए ज्यान की अनुभूती ही आत्मा की अनुभूती है किन्तु चप्स आमान्यगान के आविरभाव और विशेश गयाकार ज्यान के तिरोभाव से ज्यान मात्र का अनुभव किया जाता है तब ज्यान प्रगट अनुभव में आता है तथा पी जो अज्ञानी है गेयों में आ सकते हैं उन्हें बहुत स्वाद में नहीं आता है इसे आचारे नमक के उधारन से समझाते हैं जिस प्रकार अज्यानी वंजन लोलुप मनुश्यों को अनेक प्रकार के वंजनों के संबन से जो लवन का आने वाला अनुभव है उसमें सामान्य लवन का तो तिरोभाव और विशेश लवन का आविभाव होता है किन्तु सामान्य लवन एकाकार अभेद रुब लवन है उसका स्वाद नहीं आता उसी प्रकार अज्यानी गेय लुबद जीवों को अनेक प्रकार के गेयों के आकारों के साथ मिश्य रुपता से ज्यान का आने वाला अनुभव है उसमें सामान्य ज्यान का तिरोभाव और व पहे दुरूप ग्यान स्वात में नहीं आता है। आत्मा ही ज्यान होने से आत्मानुभूती ही ज्यानानुभूती है जिस प्रकार नमक की डली का स्वार चपने पर नमक का स्वार प्रत्यक्ष रहता है पर जब कुल्ला कर लेते हैं तब भी नमक का स्वार रहता है लेकिन वह धार्ना रूप में स्मृति ज्यान के रूप में प्रत्यभी ज्यान के रूप में रहता है, धार्ना ज्यान रूप में तो निरंतर ही रहता है, स्मृत्य प्रत्यभी ज्यान के रूप में कभी रहता है, कभी नहीं रहता है, इसी प्रकार आत्मा का ग्यान अनुभव के काल में तो अनुभव प्रत्यक्ष के रूप में रहता ह अनुफव प्रत्यक्ष में आया भगवान आत्मा ज्यानी धर्मात्माओं के धारना ज्यान में तो सदा रहता ही है किन्तु जब उसका ज्यान अनिय गेवों को जानता है तब भी उसे आत्मा की स्मृति हो सकती है ऐसा प्रत्यवी ज्यान भी हो सकता है इस प्रकार अनुभव के काल से भिन्न समय में भी सामानिय ज्ञान का आविर्धाव हो सकता है धारना ज्ञान की अपिक्षा तो वह सदा ही रहता है पर स्मृति प्रतिव भी ज्ञान के समय कभी कभी ही होता है चैचिनेंद